मूवी में अगर विलन ना हो तो मूवी कुछ फीकी सी नज़र आती है, लेकिन दूसरी तरफ अगर किसी मैच में बारिश विलन बन जाए तो फिर मैच का मज़ा ही किरकिरा हो जाता है। इसी बीच अब भारत और पाकिस्तान के बीच होने वाले एशिया कप के महामुकाबले का सभी को बेसब्री से इंतजार है, लेकिन इस मैच से पहले एक अच्छी खबर तो बिल्कुल नहीं आ रही है। खबर ये है कि मैच में नब्बे फीसदी बारिश होने के आसार हैं। मैच खेला जाएगा श्रीलंका के कैंडी में और भारत और पाकिस्तान के बीच ये मुकाबला कितना अहम है, ये भारत और पाकिस्तान के फैंस का जो एक्साइटमेंट है उसको देखकर साफ तौर पर इसका अंदाज़ा लगाया जा सकता है। भारत और पाकिस्तान के बीच होने वाला ये मुकाबला काफ़ी अहम रहने वाला है दोनों ही टीम्स के लिए, वर्ल्ड कप के लिहाज से भी, और दोनों ही टीम्स अपनी टीम्स को आंकना चाहेंगी कि कहाँ वर्ल्ड कप में दोनों ही टीम्स स्टैंड करेंगी, क्या कॉम्बिनेशन होंगे और कौन सी जगह टीम, टीमें जो है वीक है एक दूसरे के खिलाफ। बहुत सारे एक्सपर्ट्स जो हैं तरह तरह की राय दे रहे हैं, लेकिन इस वक्त जो सबसे बड़ी अपडेट है वो यही है कि नब्बे फीसदी बारिश के आसार हैं इस मैच के दिन, यानी कि जिस दिन ये मैच होगा उसी दिन कैंडी में काफ़ी बारिश है, वेदर रिपोर्ट्स यही कह रही हैं। अगर मुकाबला रद्द होता है तो ख़ासतौर पर शुरुआत फीकी ही हम कह पाएंगे, क्योंकि पाकिस्तान ने तो जीत के साथ एशिया कप का आगाज़ कर दिया है। पहले ही मुकाबले में नेपाल को दो सौ अड़तीस रनों से हराया और अब बारी है भारत की। भारत अपने पहले ही मुकाबले में भिड़ने वाला है पाकिस्तान से, लेकिन खबर तो बिल्कुल अच्छी नहीं है कि अगर बारिश हो जाती है तो फिर ये मुकाबला रद्द होगा या फिर क्या अपडेट्स होंगी वो भी हम आपको ज़रूर देंगे। इस मुकाबले के लिए भारतीय टीम जो है श्रीलंका पहुंच चुकी है। पहले बेंगलोर में प्रैक्टिस सेशन था और अब पाकिस्तान के खिलाफ दो दो हाथ करने के लिए भारतीय खिलाड़ी जो हैं वो तैयार हैं। पाकिस्तान का जैसे हमने बताया कि पाकिस्तान ने अपनी शुरुआत बेहद शानदार की है। पहले ही मैच में दो सौ अड़तीस रनों से नेपाल को हराया। कप्तान बाबर आजम समेत जो ओपनर्स थे वो भी फॉर्म में नजर आए और बाकी टीम भी काफ़ी अच्छी फॉर्म में नजर आई, चाहे वो बॉलर्स हों। शादाब खान ने चार विकेट चटकाए, तो पूरी तरह से तैयार है पाकिस्तानी टीम भी भारतीय टीम को टक्कर देने के लिए। लेकिन यहाँ पर जो खबर वेदर को लेकर है वो बिल्कुल अच्छी नहीं है। अगर बारिश विलन बनती है तो मैच जो है उसका मज़ा फैंस के लिए किरकिरा हो सकता है, जो कि एक्साइटमेंट हम आप सब जानते हैं कि भारत-पाकिस्तान मैच को लेकर कितना फैंस एक्साइटेड रहते हैं, न सिर्फ भारत और पाकिस्तान में बल्कि दुनिया भर में। तो यही अपडेट है मैच को लेकर कि अगर बारिश होती है तो मुकाबला रद्द हो जाएगा। लेकिन आपको क्या लगता है अगर मैच होता है तो कौन सी टीम विनर होगी? आप अपना प्रेडिक्शन भी हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। भारत या पाकिस्तान कौन जीतेगा, क्या भारत बड़ी जीत दर्ज करेगा या फिर पाकिस्तान किसी तरह का उलटफेर करेगा? Do let us know in comment section below. And sports से जुड़ी हुई बाकी अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए NDTV Sports.